Hello and welcome back. कैसे हो आप सब? So, आज हम करने जा रहे हैं Types of Operating System और Type of Operating System में हम discuss करने जा रहे हैं Multi-Programming Operating System So, let's get started सबसे वेले हम देख लेंगे Multi-Programming Operating System की Definition क्या है An Operating System that allows multiple programs to run simultaneously on a single processor is known as Multi-Programming Operating System एक ऐसा Operating System जो की ये अलाओ करता है यूजर को to run multiple programs एक single processor पे जो मतलब अगर एक CPU है जो उस पे multiple programs को run कराता है ऐसे operating system को हम बोलते हैं Multi-Programming Operating System लेकिन इसमें क्या है मैंने क्या term यूज करी कि वो programs को multiple programs को run करा रहा है लेकिन execute वो एक time पे एक ही program को कराएगा समझ गए या फिर एक ही process execute होगा तो जैसा भी आपको suitable लग रहा है टास्क होता क्या है हम computer में क्या डालते हैं वो डालते हैं एक program ठीक है वो program को समझता है तो इसलिए मैं program की term यूज कर रही हूँ तो क्या है कि इसमें होता क्या है कि अगर वो क्या करता है simultaneously अलग-अलग programs को run कराता है but execute एक time पे एक program करेगा एक processor के ऊपर second point it is non-primitive non-primitive का मतलब क्या है देखिए मालो कोई program जो है वो run कर रहा है P1 program run कर रहा है उसमें और वो अपनी इच्छा से ठीक है अगर आप चाहते हो कि मेरा P1 program ना run करके या फिर P1 process जो run हो रहा है वो process ना run करके दूसरा process start हो जाए तो उसमें आप खुद से उसको बंद करते हो है ना खुद से उसको switch करवा देते हो तो वो होता है primitive लेकिन ये है non-primitive non-primitive का मतलब क्या है कि अगर आप इसमें आपका कोई role नहीं है अगर P1 process चाहेगा कि भई से किसी secondary memory से या उसको कोई output देना हो उस time पे वो जरूर क्या कर सकता है कि वो कुछ time के लिए क्या करेगा तो CPU जो होगा वो process 2 को run कराएगा ओल्राइट third point देखते हैं अगर if one program is busy in input output process at that time operating system terminates that process for some time and hand off the command to some ready to run in program क्या मतलब है इसका अगर कोई program busy है input output process में जैसे कि मैंने आपको बताया कि मालो पहला process execute हो रहा है पहला program run हो रहा है आपका और उसमें कुछ instruction आई कि भई अब आपको input लेना है कहीं से या फिर आपको output देना है उस time क्या होगा CPU का काम उसमें कोई नहीं है वो जो आपके दूसरे devices है input output devices काम अब उनका है तो CPU उस time पे क्या करेगा उस process को ना P1 process को कुछ time के लिए terminate कर देगा और P2 जो उसके बाद वाला process है उसको उठा लेगा जो ये ready to run in program है ना दूसरे वाला उस process को फिर उठा के run करना शुरू कर देगा तो ये हम एक diagram के तुरू समझेंगे अभी आपको क्या देखना है कि ये जो switching है ना एक process से दूसरे process में उसी को हम बोलते हैं context switching समझाया है यहां तक आगे चलते हैं देखिए for example ये हमारा CPU है और CPU में ये जो operating system है इस पे हमारे multiple processes load है ठीक है ये क्या है multiple processes जो है ये memory में इसके stored है या फिर load है तो P1 से PN तक processes है हमारे अब क्या होगा सबसे पहले जो है P1 process या process की जगे में एक term यूज करती हूँ यहां पर ता कि आपको समझाया है task कोई काम ठीक है तो जैसे कि कोई P1 process है P1 task है पहले वो जाएगा कहा CPU के पास CPU क्या करेगा CPU पे जाके वो run होगा और CPU उसको execute कराएगा है ना अगर सब कुछ ठीक है और उसको कोई input output device से कुछ भी नहीं चाहिए कहीं से data fetch नहीं कराना कहीं data नहीं देना तो होगा क्या P1 जो है वो execute हो जाएगा फिर क्या होगा उसके बाद P2 execute होगा फिर P3 होगा और इसी तरीके से सारे PN तक execute हो जाएगे अब इसमें क्या होता है multi programming में मालो P1 जो है आपका process उसमें instructions में क्या है कि उसको कहीं से कोई file fetch करनी है ठीक है तो होगा क्या कि उस time पे CPU का कोई काम नहीं है तो CPU कुछ time के लिए idle रहेगा अब batch processing में हमने क्या देखा था कि similar job के batches जो है वो बन जाते हैं और वो क्या होते हैं CPU one by one execute कराता है लेकिन अगर batch 1 जब तक process नहीं हो जाता जब तक batch 1 execute नहीं हो जाता batch 2 पे नहीं आता है और अगर batch 1 में किसी process को कोई काम है input output से related तो उस time में CPU खाली रहता था लेकिन यहाँ पर क्या है multi programming में कि माल लो P1 जो है आपका P1 process को कोई काम है input output से related तो CPU खाली रहने की बज़ाए वहाँ पर यह जो P2 program है यह जो P2 task है वो जाएगा और वो run हो जाएगा समझ आ गई similarly इसी तरीके से P3, P4, P5 माल लो P2 run हो रहा है और P2 को भी कुछ काम आ गया और उसे भी जाके कोई पहले वहाँ से print निकालना है या फिर कहीं से data fetch करना है तो CPU खाली ना रहने की बज़ए P3 को उठा लेगा P3 process को अपने उपर load कर लेगा और run करवाएगा इसी दरीके से यह multi programming जो है यह operating system काम करता है multiple programs आपने अब देखा ना कि P1 जब P1 भी चल रहा है P2 भी चल रहा है और similarly P3 भी चल रहा है आपका सेम टाइम पे काम तीनों में हो रहा है लेकिन मैं आपको बता दूँ आगर आपका CPU है एक single processor है तो single processor पे single time पे एक single task ही execute होगा execute एक होता है run करना है ना run होना और एक है execute होना तो single time पे एक ही program execute होगा अब कई बार आपने देखा है कि आप windows जो है आपने कोई website खोली तो उसमें multiple windows आपने खोल दी है ना तो ऐसा तो नहीं है ना कि आप हर एक window पे अलग से काम कर रहे हो एक साथी काम कर रहे हो सिरफ एक ही window पे आप काम कर पाओगे ना तो इसमें भी यही लिखा कि एक ही लिख एक एक बारी में ओलराइट तो माल्लो आपने कोई क्लिक करी है तो पहले वही खुलेगा पिर उसके बाद दूसरी चीज कुलेगी क्लिक करने पे फिर तीसरी तो यह तो नहीं है कि क्लिक करने पे भाई मतलब बहुत सारी Windows में आप काम कर पा रहे हो, तो बस पॉइंट इतना ही है कि एक टाइम में वो एक ही चीज़ को एक्जीक्यूट करता है, अल्राइट, अब आगे चलते हैं, तो मल्टी प्रोग्रामिंग उपरेटिंग सिस्टम जो है आपका, इसके टाइप्स जो है न, वो है जैसे की मल्टी टास्किंग, जिसको हम टाइम शेरिंग भी बोल सकते हैं, फेर शेर उपरेटिंग सिस्टम भी बोलते हैं, तो यह है क्या मल्टी टास्किंग, टाइम शेरिंग, फेर शेर, तो ये पढ़ते हैं अब हम इसकी definition एक multi programming operating system जिसमें time sharing हो रही होती है उसे बोलते है multi programming operating system इस operating system में क्या होता है हर एक process को एक specific quantum of time वो है assign कर दिया जाता है जिसमें वो process execute करता है I hope मतलब मुझे लगता है आपको ये चीज़ समझ नहीं आई होगे तो ये diagram से समझेंगे तो cpu जो होता है न in this process होता क्या है cpu क्या करता है switch करता है processes के बीच में इतना quickly वो switch करता है कि हमें एक illusion create हो जाता है कि हमारे जो programs है न वो same time पे execute हो रहे है कहने का मतलब हमें लगता है कि सारा का सारा task एक ही time पे perform हो रहा है बट ऐसा होता नहीं है single time पे single process है single task ही execute होगा single job execute होगी alright but illusion create हो जाता है हमारे mind में so अब मैं इसको एक diagram से आपको समझाती हूँ कि multitasking operating system क्या है basically कैसे होता है देखो जैसे कि हमारे पास 4 process हैं या फिर 3 process ले लेते हैं P1 P2 और P3 यह ले लिए हमने 3 processes P1 अगर CPU पे load होता है CPU इसको run कराता है इसका run time है 5 seconds 5 seconds में execute हो जाएगा P2 जो है वो भी 5 seconds में execute हो जाएगा और P3 जो है वो भी 5 seconds में execute हो जाएगा अब क्या होगा इसमें अगर multi programming operating system हम देखेंगे तो पहले P1 जाएगा CPU के पास है ना और अगर उसके पास कोई भी ऐसी command नहीं है कि उसको input नहीं लेना कहीं से output भी नहीं देना तो क्या होगा पहले P1 execute होगा 5 seconds में हुआ P1 execute फिर जाएगा उसके पास P2 फिर P2 execute होगा 5 seconds उसके अगले 5 seconds में और उसके अगले 5 seconds में P3 execute होगा ऑल राइट बट हम पढ़ रहे हैं यापर multi tasking operating system अब multiple tasking में क्या होगा इसमें जैसे कि ये CPU है ठीक है इसके अंदर का process में समझाती हूँ आपको यहाँ पर ये CPU है पहला जो होगा वो होगा P1 ठीक है पहला कौन सा जाएगा टास्क पहला वाला टास्क P1 वाला तो P1 अब मैंने क्या करा कि इनको एक time दे दिया कि 2 seconds में जितना भी चीज आपकी run हो जाए या execute हो जाए आप वो कर लो और हर एक को मैंने 2-2 seconds का time दे दिया हर program को या पि कह दू हर process को जैसे मैंने P1 को 2 seconds का time दे दिया इसी दरीके से P2 को 2 seconds का time दे दिया और P3 को भी 2 seconds का time दे दिया क्या मतलब है इस 2 seconds का time देने का कि CPU ने क्या करा पहले P1 को run कराया 2 seconds के लिए जैसे ही 2 seconds पूरे हो गए जितना काम हो गया हो गया वो क्या करेगा P2 को ले लेगा P2 को क्या करेगा वो जो है P2 को 2 seconds के लिए वो क्या करवाएगा run कराएगा फिर जैसे ही 2 seconds run हो गया फिर वो उठा लेगा P3 को 2 seconds जो है वो P3 को run कराएगा अब क्या होगा P1, P2, P3 को उसने 2 seconds run करा लिया अब वापस से P1 को वो उठाएगा और P1 के काम चालू करेगा 2 seconds के लिए और ऐसे ही आगे P2 for 2 seconds और यहाँ पर आएगा P3 2 seconds के लिए अब कितना seconds हो गया P1 जो है अगर P1 को execute कराते वो तो इसका execution time है 5 seconds तो 2 seconds और 2 seconds 4 seconds execute हो गया 4 seconds run हो चुका प्रोग्राम हमारा है न अब वो दुबारा से P1 को उठाएगा और 1 second इसको run कराएगा यह यहाँ पर execute हो जाएगा एक second के बाद फिर P2 एक second के बाद execute हो अब क्या हो रहा है इसमें अब मुझे यह बताओ मल्टी प्रोग्रामिंग में क्या हो रहा था कि पहले पहला टास्क हो रहा था अगर हाँ उसको कुछ input output access करना है तो P2 चला जाएगा अधर वाइस अगर मैं माल लेती हूं एक्जाम पर कि कोई भी input output device को access नहीं करना उनको कहीं से भी file नहीं लेनी कहीं भी file देनी नहीं तो P1 पहले task होता है ना 5 seconds के लिए फिर 5 seconds बाद P2 होता और 10 seconds के बाद P3 execute होता जो कि 15th second में P3 का number आता लेकिन multitasking में क्या हो रहा है P1 भी run हो रहा है दो seconds के लिए P2 भी run होता है और P3 भी run हो रहा है तो एक साथ जो हैं ये तीनों प्रोग्राम्स हमारे run कर रहे हैं कुछ-कुछ time के लिए तो ये हैं आपका process multitasking operating system ये हैं आपका क्या multitasking operating system तो अब आपको समझ में आ गया multitasking का ये क्या होता है तो basically मोटा सा मैं आपको बताती हूँ कि इसमें क्या है multiprogramming में कि फाइदा क्या है multiprogramming का या मैं कहूं multitasking का multitasking एक sub-part है multiprogramming का कि जो CPU का time है न वो idle time चला जाता है CPU खाली नहीं बैठता और वो क्या होता है वो कोई न कोई उसके पस program रहता है run कराने के लिए कोई न कोई प्रोग्राम उसके पस होता है तो CPU busy रहता है idle time नहीं होता है जिससे क्या होता है कि हमारा जो process होता है न वो fast हो जाता है समझ गए यह है एक advantage आपका तो पड़ मैं आपको बता दू कि क्या होता है अब यह जो process हो रहा है न जिसे P1, P2 और P3 एक साथ चल रहे हैं तो कई बार हमें लगता है कि हमारे तीनो टास्क क्या हो गए एक्जीक्यूट हो गए 15 सेकंड में तीनो टास्क एक्जीक्यूट हो गए है न यह भी चल गया यह भी चल गया यह भी चल गया बट हमें क्या लगता है न कि एक टाइम में एक ही साथ यह एक्जीक्यूट होगा तीनों पर ऐसा होता नहीं है हम ये बस हमारे illusion होती है कि हमें लगता है कि सारा काम इखटा हो रहा है लेकिन एक टाइम पे एक प्रोग्राम ही execute होगा ठीक है एक ही प्रोसेसर पे लेकिन अगर multiple processor है मान लो cpqs multiple processor है तो वो एक अलग operating system होता है multi processing operating system तो उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगे और आपको बताऊंगे कि multi processing operating system क्या होता है तो कुछ advantages भी है और कुछ disadvantages भी है advantage क्या है कि जो cpu की utilization होती है न वो increase हो जाती है दूसरी advantage है कि waiting time जो है वो कम हो जाता है अब आपने खुद देखा कि अगर मालो पहला program कोई उसमें उसने pause लिया या फिर उसमें time लग रहा है या फिर वो input output को access कर रहा है तो दूसरा program चल जाएगा उस time पे है ना तो उससे के waiting time कम हो जाता है आपका तो use आज कल के time पे आपको बता है कि load बहुत जादा है में बहुत सारा काम करना होता है तो आज के time के लिए बहुत अच्छा है multitasking operating system disadvantages भी है इसके कुछ जैसे की scheduling difficult हो जाती है इसमें दूसरा main memory की management required होती है तो ये है आपका क्या advantages और disadvantages of multiprogramming operating system अब कुछ examples है आपके multiprogramming operating system के जैसे की google chrome ms excel firefox तो ये सब है आपके multiprogramming operating system के examples अब जैसे की आपकी multitasking और multiprogramming में फरक कहां पर आ गया फरक क्या है पहले तो ये देखो कि क्या similarity है देखो दोनों में एक ही program execute हो रहा है एक time पर है ना एक time पर एक processor पर एक ही time पर क्या हो रहा है एक ही program execute हो रहा है या एक ही process को execution हो रही है लेकिन इसमें क्या है कि time sharing आ गई है time sharing आ गई है उससे क्या हो रहा है कि P1, P2, P3 तीनों को time मिल रहा है execution के लिए जल्दी जल्दी वो हो रहे है जल्दी जल्दी रन हो रहे हैं, तीनों ही रन हो रहे हैं, लेकिन उसमें ऐसा नहीं था, उसमें multiprogramming में क्या था, अगर आपने कोई वो करा है, तो पहले P1 प्रोसेस होगा, फिर P2 और P3, अगर कोई भी उसमें input-output को access नहीं करना तो, है न, तो time भी बच गया इसमें, इसम responsiveness जो है न, वो increase हो जाती है, आपके किसकी computer की या फिर operating system की responsiveness अच्छी हो जाती है, so this is all about multitasking and multiprogramming, अब next video में मैं आपको multiprocessing कराऊंगी, single user operating system और multi user operating system, तो इस तरीके से operating system पे video जो है, वो यस labor से operating system का, वो complete हो जाएगा, बाकी मैं कुछ detail में जो है videos मनाऊंगी, तो वो आप skip कर सकते हैं, सिरफ जो है आपकी मतलब की videos हैं, वो देखना बस, ठीक है, चालो, take care.